Good morning students. Today we will solve from question 6 to 9 of exercise 1D class 8th R S Aggarwal Math. Okay, 1 to 5 इससे पहले वीडियो में मैं अपलोड कर चुका हूं यूट्यूब पर, वहां है, आप देख सकते हैं ना, class 8 R S Aggarwal Maths नाम से प्लेलिस्ट है, उसमें चेक कर सकते हैं, वरना मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दूंगा उसका। Okay, and the six question is find the value of, and the first part is five upon eight raise to the power minus one. अगर पावर माइनस वन है, सिर्फ माइनस वन की बात चल रही है, वैसे कुछ भी हो सकती है पावर, वो आप नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे, चैप्टर टू में एक्सपोनेंट में। अगर ओनली माइनस वन है तो यानी कि ये क्या है इसका इनवर्स, और इनवर्स मतलब मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो हमें कुछ नहीं, फाइव अपॉन एट का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड करना है, या दूसरे शब्दों में रेसिप्रोकल, तो वो आप जानते हैं। तो फाइव अपॉन एट का रेसिप्रोकल क्या होगा, एट अपॉन फाइव। तो इसका आंसर हो जाएगा five upon eight raise to the power minus one is equal eight upon five. Okay, now second part minus four upon nine, power minus one है यानी कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हम लिखेंगे तो नाइन अपॉन माइनस फोर, लेकिन हम बता चुके माइनस का साइन स्टैंडर्ड फॉर्म में क्या होता है, न्यूमिनेटर में, तो माइनस तो ऊपर ही रहने देंगे और ये हो जाएगा नाइन अपॉन फोर। तो answer is minus nine upon four. Clear? अब थर्ड समझ में आ गया आपको। थर्ड में ये था माइनस सेवन की पावर माइनस वन, तो खाली सेवन है, इसका मतलब सेवन अपॉन वन आपको अच्छे से पता है, मैंने समझाने के लिए फिर भी लिख दिया है। तो इसका रेसिप्रोकल क्या करेंगे, माइनस हमने बताया माइनस हमेशा न्यूमिनेटर के साथ रहेगा, अगर डिनोमिनेटर में भी है, वो नेक्स्ट पार्ट में देखो दिख रहा हुआ है ना, तब भी न्यूमिनेटर में लिखेंगे तो माइनस तो ऊपर रहेगा और इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा वन अपॉन सेवन। तो इसका answer it is equal to minus के one upon seven. Okay, now last part of question number six, fourth part, and the part is minus sorry one upon minus three raise to the power minus one. तो माइनस तो न्यूमिनेटर में ऊपर जाएगा, पूरा रेसिप्रोकल अगर नीचे है तब भी ऊपर है तब भी ऊपर ही रहेगा, तो minus three upon one, upon में वन हम लोग लिखते नहीं है, तो क्या लिखेंगे खाली minus three. Okay, clear? Now question number seven, ये इंपॉर्टेंट है, वेरीफाई का है, वेरीफाई the following. और फर्स्ट पार्ट इसका ये है minus three upon seven into five upon six plus twelve upon three bracket close is equal in first bracket three upon seven into five upon six bracket close plus three upon seven into twelve upon thirteen. ये कौन सा रूल दिखाई दे रहा है, समझ में आ रहा है कुछ? कौन सा ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ है ना, इसका मल्टीप्लाई हो रहा है डिस्ट्रीब्यूटिव ओवर एडिशन वाला। खैर हमें इसे वेरीफाई करना है, तो वेरीफाई कैसे करते हैं, पहले हम लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे, फिर राइट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे, और दोनों इक्वल आने चाहिए और इक्वल ही आएंगे। जब वेरीफाई करा रहा है तो हंड्रेड परसेंट इक्वल आएंगे। अगर इक्वल नहीं आते तो समझ लो हमने कहीं गलती करी है, अपना हमें खुद का करेक्शन चेक करना होगा कि हमें कहां मिस्टेक है। ओके, चलो करते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड साइड ले लें। तो लेफ्ट हैंड साइड क्या है, three upon seven into five upon six plus twelve upon thirteen. तो हमने लेफ्ट हैंड साइड ले ली। Okay, that is three upon seven into five upon six plus twelve upon thirteen. अब ब्रैकेट को सॉल्व कर लो। थ्री और थर्टीन का एलसीएम सेवेंटी एट, तो सेवेंटी एट एलसीएम आ गया। सिक्स का डिवाइड सेवेंटी एट में कितनी बार गया, ट्वेल्व सेवेंटी एट में और थर्टीन टाइम, और थर्टीन सिक्स जा सिक्सटी फाइव। ओके, और थर्टीन का सेवेंटी सिक्स टाइम और सिक्स का ट्वेल्व में तो seventy two. Three upon seven तो ऐसे चल रहा है, इंटू इन दोनों को ऐड कर दिया, फाइव और टू सेवन, सिक्स और सेवन थर्टीन, तो one hundred thirty seven upon seventy eight. अब इसको मैंने कैंसिल कर दिया, देखो थ्री से वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, वन बचा एटीन, थ्री सिक्स जा एटीन, तो वन थर्टी सेवन का वन में तो one thirty seven upon seven का सिक्स में करा तो one eighty two, seven six जा फोर्टी टू कैरी फोर, सेवन टू जा फोर्टीन और फोर एटीन। ओके, तो ये तो लेफ्ट हैंड साइड आ गई। अब हम आर एच एस लेंगे। आर एच एस किसके इक्वल है वो लिख लिया हमने। आर एच एस इक्वल थी three upon seven into five upon six plus in other bracket three upon seven into twelve upon thirteen. तो कैंसिल करो, थ्री वन जा थ्री और थ्री से सिक्स टू टाइम्स कैंसिल, तो फाइव वन जा फाइव और सेवन टू जा फोर्टीन, तो ये तो आ गया फाइव अपॉन फोर्टीन प्लस इसका कुछ नहीं है तो डायरेक्ट मल्टीपल करेंगे, तो ये हो गया five upon fourteen plus twelve three या थर्टी सिक्स और सेवन का थर्टीन में करा तो थर्टीन सेवन या नाइनटी वन। अब इन दोनों का मल्टीपल फोर्टीन इंटू नाइनटी वन का हमने एलसीएम लिया तो ये आ गया वन एट्टी टू। ओके, फोर्टीन का डिवाइड वन एट्टी टू में थर्टीन वन थ्री थर्टीन टाइम्स गया, यहाँ दिखाया मैंने एलसीएम है ना, सेवन टू फोर्टीन थर्टीन बचा और थर्टीन का फाइव में मल्टीपल सिक्सटी फाइव, नाइनटी वन का वन एट्टी टू में टू टाइम्स और टू का थर्टी सिक्स में मल्टीपल सेवेंटी टू, इन दोनों को ऐड कर दिया फाइव और टू सेवन और सिक्स सेवन थर्टीन, तो वही आ जाएगा जो लेफ्ट हैंड साइड की यानी कि वन हंड्रेड थर्टी सेवन ये थी, इसको ऐड करने पर वही आ गया one hundred thirty seven upon one hundred eighty two. Okay, तो L H S equal to R H S आ गया, इट मीन्स इट इज वेरीफाइड। आप ये ध्यान रखना, वेरीफाइड के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगर ये चैप्टर आपके सिलेबस में है, कुछ भी हो, चाहे यूनिट टेस्ट हो, चाहे हाफ ईयरली एग्जाम हो, है ना, या एनुअल एग्जाम हो, अगर ये टॉपिक आपके सिलेबस में है तो मान लो एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपका आना है वेरीफाई का, थ्री मार्क्स फाइव मार्क्स वो टीचर की मर्जी है, बड़ा क्वेश्चन है तो फोर मार्क्स का भी दे सकता है ना। चलिए now second part, now second part is हमें ये वेरीफाई करना है, verify minus fifteen upon four into in bracket three upon seven plus minus twelve upon five bracket close is equal in first bracket minus fifteen upon four into three upon seven bracket close plus in other bracket minus fifteen upon four into minus twelve upon five. कभी कभी प्रॉपर्टी पूछ रहा है कौन सी प्रॉपर्टी हो रही है, तो कौन सी हो रही है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ओवर एडिशन। खैर यहाँ उससे कोई मतलब, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको वही पूछा है शायद प्रॉपर्टी, खैर फिलहाल ये करते हैं। तो क्या करें, वही लेफ्ट हैंड साइड ले लें, फिर आर एच एस सॉल्व करेंगे और दोनों इक्वल आएंगी, सो वेरीफाई हो जाएगा। तो हमने लेफ्ट हैंड साइड ले ली, एल एच एस क्या है वो निकाल लिया, माइनस ये तो था minus fifteen upon four into three upon seven plus minus twelve upon five. अब ब्रैकेट को सॉल्व कर लो, सेवन और फाइव का एलसीएम क्या आएगा थर्टी फाइव, तो थर्टी फाइव हमने एलसीएम ले लिया। ओके, सेवन का डिवाइड थर्टी फाइव में कितनी बार गया, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव टाइम्स, और फाइव का थ्री में करेंगे तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ये माइनस प्लस माइनस हो गया। फाइव का डिवाइड थर्टी फाइव में फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, सेवन का मल्टीपल ट्वेल्व में करा तो ट्वेल्व सेवन जा एट्टी फोर। ओके, तो ये हमने ऐसे उतार लिया माइनस फिफ्टीन अपॉन फोर। अभी कैंसिल कैसे वो बताएंगे, फिफ्टीन में से एट्टी फोर को माइनस करा तो माइनस के सिक्सटी नाइन, भाई फोर्टीन में से फाइव गया तो नाइन, सेवन में से वन गया तो सिक्स, माइनस आ गया क्योंकि कम में से ज्यादा, अपॉन थर्टी फाइव। ये हमने फाइव से कैंसिल किया तो फाइव थ्री जा माइनस थ्री बार और फाइव से ये सेवन बार कैंसिल, बाकी कोई कैंसिल नहीं हो रहा, तो मल्टीपल कर दो, माइनस माइनस प्लस होगा, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री सिक्स जा एटीन, टू हंड्रेड सेवन और फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। तो ये तो आ गई left hand side. Okay, now we will solve right hand side. तो राइट हैंड साइड ले ली, minus fifteen upon four into three upon seven bracket close plus in other bracket minus fifteen upon four into twelve minus twelve upon five. तो ये तो कोई कैंसिल नहीं हो रहा, तो उसका ऐसे करो फिफ्टीन थ्री जा माइनस ही फोर्टी फाइव, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट प्लस इस ये कैंसिल हो रहा है। देखो फाइव से ये माइनस थ्री बार कैंसिल, फोर से माइनस थ्री बार कैंसिल, माइनस माइनस प्लस और थ्री थ्री जा नाइन, नाइन का मतलब नाइन अपॉन वन। तो एलसीएम कितना आ गया ट्वेंटी एट, एलसीएम ट्वेंटी एट बन जा, वन का माइनस फोर्टी फाइव में करेंगे तो फोर्टी फाइव रहा, प्लस वन का ट्वेंटी एट में ट्वेंटी एट टाइम्स गया, ट्वेंटी एट नाइन जा नाइन एट जा सेवेंटी टू, सेवन नाइन टू जा एटीन और seven two fifty two. Okay, two fifty twelve में से फाइव गया सेवन, ट्वेंटी फोर में से फोर गया ट्वेंटी, माइनस के, देखो यही राइट हैंड साइड थी, अभी दिखाता हूं, माइनस के two zero seven upon upon twenty eight है, और यही हमारी वैल्यू आई थी लेफ्ट हैंड साइड की। तो since L H S equal to R H S, so it is verified, it is verified, verified हो गया। तो वेरीफाइड के सवाल में बहुत सिंपल है, हमें पहले लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करना है, फिर जो आर एच एस है उसको सॉल्व करना है, और दोनों की वैल्यू इक्वल ही आएगी। अगर इक्वल नहीं आ रही है तो हंड्रेड परसेंट हमने कहीं गलती कर दी है, चेक करो हमारी ही गलती होगी वो, क्योंकि वेरीफाइड करना इसका मतलब L H S R H S equal है, है ना ना। और ये इंपॉर्टेंट भी ध्यान रखना, अच्छे से कर लेना, ये क्वेश्चन मिलता है एग्जाम में। Now third part of question number seven, and the third part is in first bracket minus eight upon three plus minus thirteen upon twelve bracket close into five upon six is equal in bracket minus eight upon three into five upon six bracket close plus in other bracket minus thirteen upon twelve into five upon six.
इसको हमें वेरीफाई करना है। तो वही लेफ्ट हैंड साइड ले ले पहले, तो एल एच एस ले ली, किसके इक्वल है, minus eight upon three plus minus thirteen upon twelve into five upon six. तो पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, थ्री और ट्वेल्व का एलसीएम ट्वेल्व ही आएगा, तो हमने एलसीएम ले लिया ट्वेल्व, तो ट्वेल्व तो एलसीएम आ गया। थ्री का डिवाइड ट्वेल्व में फोर टाइम्स, और फोर का मल्टीपल माइनस एट में करा तो माइनस थ्री एट फोर जा थर्टी टू, ऐसे माइनस थर्टी टू ये आ गया। माइनस प्लस माइनस ट्वेल्व का ट्वेल्व में तो वन टाइम्स और वन का थर्टीन में तो thirteen, bracket close into five point six. इसको ऐड करो, कितना हो गया, माइनस के थर्टी टू माइनस के थर्टीन माइनस फोर्टी फाइव, तो ये हो गया minus forty five upon twelve, वो हमने लिख लिया minus forty five upon twelve into five point six. बाकी कैंसिल हो रहा है, कैसे है हम बताएंगे। पहले हमने थ्री से काटा, देखो थ्री से फिफ्टीन टाइम्स कैंसिल और थ्री टू या सिक्स, ओके। फिर ये थ्री से फिर काट दिया, थ्री से फाइव बार कैंसिल और थ्री से ट्वेल्व फोर, तो minus five into five minus twenty five और फोर टू जा एट, तो ये लेफ्ट हैंड साइड इक्वल हो गई minus twenty five into eight, okay. अब आर एच एस लेते हैं, ओके, आर एच एस और R H S is minus eight upon three into five upon six plus in other bracket minus thirteen upon twelve into five upon six. इसको सॉल्व करते हैं, कैंसिल हो रहा हो रहा है, टू थ्री जा टू से ये फोर बार कैंसिल, और तो कुछ नहीं हो रहा यहाँ, यहाँ कुछ नहीं हो रहा, तो ये क्या बचा फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो माइनस के twenty upon nine, okay, plus ये क्या बचा माइनस फोर्टी फाइव, ये तो कैंसिल हो जाना चाहिए फोर्टी फाइव, हाँ अगर फोर्टी गलत लिख रहे हैं सिक्सटी फाइव होगा ना, इसलिए गलत लिख रहे तभी तो सिक्सटी फाइव, थर्टीन फाइव या सिक्सटी फाइव अपॉन ट्वेल्व सिक्स या सेवेंटी टू। तो यहाँ एलसीएम क्या आ जाएगा, नाइन और सेवेंटी टू का एलसीएम सेवेंटी टू, ओके, नाइन एट जा एट बार गया, एट का मल्टीपल इसमें करेंगे तो एट टू या six, three sixty zero one sixty हो गया, minus plus minus seventy two का सेवेंटी टू वन बार और वन का मल्टीपल किसी में करो आएगा तो माइनस सिक्सटी फाइव, तो ये किसके इक्वल हो गया minus two two five upon seventy two, okay. अब वो किससे कटेगा, नाइन एट जा नाइन से कट जाएगा, okay, it is equal to देखो नाइन एट जा सेवेंटी टू और नाइन टू जा eighteen, four forty five nine five जा, तो किसके इक्वल हो गया minus twenty five upon eight. और हमने लेफ्ट हैंड साइड करी थी वो देखो यही minus twenty upon minus twenty five upon eight दोनों इक्वल आ गई, तो वेरीफाई हो गया। तो लिख दोगे since L H S is equal to R H S, so it is verified, okay, clear. Now last part of question number seven and the fourth part, last part, तो ये हमें वेरीफाई करना है, तो वही हम करते हैं डायरेक्ट, है ना, लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं। तो एल एच एस ले ली, एल एच एस कितनी है minus sixteen upon seven into minus eight upon nine plus minus seven upon six, it is equal to minus sixteen upon seven इंटू नाइन और सिक्स का एलसीएम एट्टीन आ जाता है ना, नाइन टू जा टू का मल्टीपल माइनस एट में करा तो minus sixteen, minus plus minus हो गया, सिक्स का एट्टीन में डिवाइड थ्री टाइम्स और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो ये किसके इक्वल हो गया minus sixteen upon seven into minus के सिक्सटीन और माइनस के ट्वेंटी वन, ये कितना हो गया थर्टी सेवन, माइनस के thirty seven, minus thirty seven upon eighteen. तो टू से कैंसिल हो रहा है, टू नाइन जा और टू फोर जा, माइनस के माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो नीचे तो हो गया नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, ऊपर मल्टीप्लाई करते माइनस माइनस प्लस फोर का करा फोर सेवन जा twenty eight carry two, four three जा ट्वेल्व और two, one forty eight upon sixty three. अब हम आर एच एस ले लेते हैं, आर एच एस लेंगे तो वो भी कितनी आनी चाहिए one forty eight upon sixty three. और आर एच एस क्या है, ये दे रखा है minus sixteen upon seven into minus eight upon nine plus in other bracket minus sixty upon seven into minus seven upon six. चलो करते हैं सॉल्व, या तो थ्री से ये कुछ नहीं हो रहा, नहीं कट रहा, तो इसको सॉल्व करते हैं। माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, एट सिक्स जा फोर्टी एट, एट वन जा एट और फोर ट्वेल्व और नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, है ना। आंसर सॉल्व करने का कितना आना चाहिए one forty eight upon sixty three, तब तो वेरीफाई होगा, अदरवाइज नहीं होगा। मैं ये तो कुछ गड़बड़ लग रहा है मेरे को, है ना, गलत तो लग रहा है, या तो ऊपर गलत करा है हमने मल्टीपल वगैरह। चलो करते हैं, माइनस माइनस प्लस सेवन का सिक्सटीन में तो सेवन सिक्स जा, सेवन सिक्स जा forty two carry four, seven one जा सेवन और फोर, ये प्लस के हो गए, अच्छा फोर्टी टू आएगा तो, तो हो सकता है फोर्टी टू। अब इन दोनों का एलसीएम लेते हैं, एलसीएम क्या आएगा, सेवन से तो कैंसिल हो रहा है, देखो पहले मैं सेवन से डिवाइड कर दे रहा हूँ, सेवन नाइन जा सेवन सिक्स जा थ्री से कर दे रहे हैं, थ्री थ्री जा थ्री टू जा, अभी थ्री टू तो बचा ही है ना, तो कितना हो गया टू थ्री जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन और एटीन सेवन जा वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, हाँ वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो इसका एलसीएम आ गया one hundred twenty six. Okay, sixty three two जा टू टाइम्स गया तो टू का मल्टीपल करेंगे two hundred fifty six plus forty two three जा, तो थ्री का मल्टीपल करेंगे थ्री थ्री सिक्स, तो ये कितना हो गया six six twelve carry one five three eight one nine और three two five one twenty six.
अब टू से कैंसिल करें, टू से कैंसिल करें, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, टू से कैंसिल करा, टू टू जा फोर, कैरी वन, नाइनटीन, टू नाइन जा एटीन, टू सिक्स जा twelve, two ninety six upon sixty three, छः नौ पंद्रह नहीं कटेगा, लेकिन वो आ रहा है one forty eight upon sixty three, है ना। तो दोनों से कहीं मिस्टेक कर दी ऊपर वाले में, चेक करते हैं चलिए, क्योंकि ये तो राइट हैंड साइड तो आई हमारी इक्वल किसके, two hundred ninety six upon sixty three, और आर एच एस आ रही है one hundred forty eight upon sixty three. तो हमने मिस्टेक करी है क्योंकि दोनों इक्वल आई। चेक करते हैं, आ, ये था नाइन सिक्स का एलसीएम एटीन, नाइन टू जा टू एट जा सिक्सटीन, ठीक है, सिक्स थ्री जा थ्री सेवन जा, ठीक है, ये thirty seven, sixteen upon seven, two nine जा टू, हाँ देखो ये मिल गई, टू नाइन जा एटीन, टू फोर लिख दिया, टू एट जा सिक्सटीन होते हैं भैया, ये मिस्टेक करी है। तो बस अब आ जाएगा एट का मल्टीपल करना है तो इसे काटो, है ना, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, क्लियर ना। अपॉन में तो कोई दिक्कत नहीं है, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री अपॉन हमारा सेम भी आ रहा है डिनोमिनेटर। अब एट का मल्टीपल करना है इसमें, एट सेवन जा fifty six, carry five, eight three जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और five twenty nine, two nine six, देखो आगे टू नाइन, ये टू नाइन सिक्स है, two nine six upon sixty three और आर एच एस भी two nine six upon sixty three. तो ध्यान रखना अगर सेम नहीं आ रहा है तो हंड्रेड परसेंट हमारी गलती है। चेक करोगे दोबारा, जैसे यह मिस्टेक हो गई थी, है ना, हमने फोर टाइम्स काट दिया था, एट टाइम्स है, तो लिखोगे since L H S is equal to R H S, so it is verified. Okay, now question number eight, and the question eight is name the property of multiplication illustrate by each of the following statement. इसे हमें सिर्फ केवल प्रॉपर्टी के नेम बताने हैं, सॉल्व नहीं करना है। फर्स्ट था minus fifteen upon eight into minus twelve upon seven it's equal minus twelve upon seven into minus fifteen upon eight. तो कौन सी property, A into B is equal B into A. तो कौन सा लॉ है ये, कम्यूटेटिव लॉ। तो इसमें लिख दोगे कम्यूटेटिव लॉ। अभी मैं लिख के दिखाऊंगा, अभी ओरली समझा देता हूं, ठीक, क्लियर ना, बैठ के दिमाग में। Second, minus two upon three into seven upon nine bracket close into minus nine upon five is equal to minus two upon three into in bracket seven upon nine into minus nine upon five. दिमाग में आगे कौन सी प्रॉपर्टी, एसोसिएटिव लॉ है, A into B into C is equal A into B into C. तो ये हो गई एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। चलो पहले दो ही लिख दूं, नहीं आप कंफ्यूज जाओगे। तो हमें केवल लिखना है, करना कुछ नहीं है। तो फर्स्ट में कौन सी है लिख दोगे कम्यूटेटिव लॉ। थोड़ा पेपर सीधा कर लूं। तो first is commutative law.
कौन सा लॉ लगा इसमें, कम्यूटेटिव लॉ या कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, वो भी लिख सकते हो। Second A into B plus C, तो कौन सा बताया था मैंने, एसोसिएटिव, तो सेकंड का आंसर होगा एसोसिएटिव लॉ या एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। ओके, थर्ड मैं बोल रहा हूं, सुनिए ध्यान से। थर्ड में दिखाई देता हूं, चलो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ दिखाई देता हूं, बोलने में और दिखाने में अंतर है ना। थर्ड पार्ट ये minus three upon four into in bracket में प्लस आ रहा है, तो ये कौन सा रहा है, ए इंटू ब्रैकेट में B plus C is equal A into B plus B into C. तो कौन सी होता है ये, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ओवर एडिशन। आप खाली शॉर्ट में डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी भी लिख सकते हैं, है ना। तो थर्ड, तो third one is distributive law या डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ओवर एडिशन, पूरा नाम इसका ये होता है, प्लस में आ रही है तो अगर बीच में माइनस का साइन हो तो सब्ट्रैक्शन कहलाता है वो ना। फोर्थ पार्ट, ये तो वही मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी वाली है, दिखा देता हूं मैं आपको। Four minus sixteen upon nine into one is equal to one into minus sixteen upon nine, है ना। इसमें बहुत से लोग क्या कर देते हैं, जो ऊपर लगाई थी, है ना, कम्यूटेटिव लॉ नहीं लगेगा इसमें, है ना, कि A into B equal to B into A, और ये लिख दो कम्यूटेटिव लॉ। ये ध्यान रखना, ये अक्सर आ जाता है और बच्चे अक्सर गलती कर देते हैं, ये A into B equal to B into A दिमाग में चलता है, फिर टीचर से बहसबाजी भी कर देते हैं ना। <laughs> तो ध्यान रखना, क्योंकि वन वाली आइडेंटिटी दिखा रहा है कि वन का किसी में मल्टीपल करें तो वही नंबर आता है। तो क्या है, प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी ये कहलाती है। तो इसमें ये लिखना है ना, कम्यूटेटिव लॉ मत लिख देना, मैं फिर कह रहा हूं ध्यान रखना। तो इसमें हम क्या लिखेंगे, it is property of multiplicative identity, identity. Okay, now fifth part वो भी दिखा देता हूं आपको। फिफ्थ पार्ट ये गया, ये था fifth, minus eleven upon fifteen into fifteen upon minus eleven, ये इसका उल्टा करके प्रोडक्ट आगे वन। तो समझ में आ रहा है ये किसका मल्टीपल हो रहा है। जब मल्टीपल दो नंबर का मल्टीपल करके बना जाए तो क्या कहलाता है इसका, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या रेसिप्रोकल, है ना। तो हम क्या लिखेंगे, प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। दो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का मल्टीपल हमेशा क्या होता है, वन। तो फिफ्थ में आप लिखोगे property of multiplicative inverse, property of multiplicative inverse, reciprocal भी लिख सकते हो उसकी जगह। And the last part of question number seven दिखाता हूं मैं आपको जरा, minus seven upon five into zero equal to zero. Zero में किसी का भी मल्टीप्लाई करें जीरो, तो ये किसकी प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी ऑफ जीरो, है ना। तो क्या लिख दोगे, मल्टीप्लिकेशन प्रॉपर्टी ऑफ जीरो, बस।
Multiplicative property of zero. Okay, clear? Fill in the blanks. Okay, ये भी ओरली है, इसको दिखा के मैं आपको यहीं फिल कराता हूं हाथ क्या ऐसे जैसे वो करा था। Fill in the blanks. The product of a rational number and its reciprocal is, ये आ गया ऊपर ही फिफ्थ, ए नंबर, इसका रेसिप्रोकल प्रोडक्ट हमेशा क्या आता है, वन, तो इसका आंसर हो जाएगा वन। कहां कर दूं, यहीं कर देता हूं, यहीं लिखता रहूंगा, आंसर ही तो लिखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन का वन है ना, लिख नहीं रहा मैं, जहां भी फिल इन द ब्लैंक्स है उसकी जगह वन। क्लियर, ठीक है ना। Now second part, zero has no reciprocal, एक आया था पिछले बार क्वेश्चन नंबर फाइव में आया था, तो इसमें लिख दोगे जीरो का कोई रेसिप्रोकल नहीं होता। क्यों, देखो समझाते हैं। जीरो का मतलब होता है जीरो अपन टू, अपन में कुछ भी जीरो के इक्वल है, अब हम इसका रेसिप्रोकल लिखेंगे तो टू अपन जीरो हो गया। मैथ के अंदर अपन में जीरो मीनिंगलेस होता है, मीनिंगलेस, कोई मीनिंग नहीं है, इसको हम बोलते हैं अनडिफाइंड फॉर्म। तो सेकंड में क्या लिखोगे, जीरो हैज डैश, डैश की जगह यानी फिल इन द ब्लैंक्स में no, zero has no reciprocal, zero का कोई भी रेसिप्रोकल नहीं होता। ओके, चलो फर्दर चलते हैं साफ सुथरा में। Third part, third fill in the blanks, the number dash and dash their own reciprocal, ये है the number dash and dash are their reciprocal. ध्यान है, भूल गए कौन से दो नंबर है, हमने बताया था वन एंड माइनस वन। अब माइनस वन आप पहले लिख लो चाहे बाद में, उससे कोई फर्क नहीं है। तो one and minus one are the their reciprocal, ठीक है, तो वन एंड माइनस वन आएगा। फिर ये भी कर देते हैं, zero is dash the reciprocal of any number, ठीक है ना, तो zero is dash the reciprocal, अभी बताया था जीरो का कोई रेसिप्रोकल नहीं है, तो जीरो इज नॉट लिख देना, zero is not the reciprocal of any number. Okay, तो थर्ड में आ गया वन एंड माइनस वन और इसमें आ जाएगा फोर्थ में नॉट। तो चलो मैं आपको लिख देता हूं, पहले फिल इन द ब्लैंक्स में वन और दूसरे में लिख देना माइनस वन, और फोर्थ में जीरो का कोई रेसिप्रोकल नहीं होता तो नॉट लिख दोगे फिल इन द ब्लैंक्स में नॉट, लिख रहा है zero is not the reciprocal of any number. Fifth part मैं पढ़ रहा हूं, ये पूछा है the reciprocal of a, a का रेसिप्रोकल पूछा है, जबकि ए की वैल्यू जीरो नहीं है। जब जीरो नहीं है तो ए का मतलब वन अपॉन ए, तो इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, one upon a, fill in the blanks में one upon a. Clear. Now six part सुनो ध्यान से, the reciprocal of one upon a, अब वन अपॉन ए का पूछा है तो दोनों आंसर क्या हो गए, रिवर्स हो गए, इसका आंसर क्या होगा, a. The reciprocal of a is one upon a and the reciprocal of one upon a is a. इसमें भले ही ए जीरो होगी नहीं, लिखा भी होगा है ना, a is not equal zero. Now second last part, The reciprocal of a positive number, कोई पॉजिटिव नंबर है, मान लो फाइव है, तो इसका रेसिप्रोकल क्या वन अपॉन फाइव, या कोई रेशनल नंबर भी ले लो थ्री अपॉन सेवन पॉजिटिव है तो इसका रेशनल नंबर क्या आएगा सेवन अपॉन थ्री, कहने का मतलब क्या आएगा पॉजिटिव, तो फिल इन द ब्लैंक्स में आ जाएगा positive. The reciprocal of a positive number is also a positive number. Positive number लिख दो या खाली पॉजिटिव भी लिख सकते हो। इसका रिवर्स नेगेटिव में दे रखा है लास्ट, और सी एक्सरसाइज आपकी खत्म हो जाएगी। The reciprocal of a negative rational number, मान लो हमारे पास माइनस फाइव अपॉन थ्री है, इसका रेसिप्रोकल क्या होगा minus three upon five, minus three upon five क्या नेगेटिव, तो reciprocal of a negative rational number is a negative. अब ये कोई कंपल्सरी नहीं कि रेशनल नंबर ही आए, ये ध्यान रखना, इसलिए खाली पॉजिटिव लिखना। क्यों, देखो मैंने ये बताया था, मैंने ये लिख दिया minus, minus one upon five, इसका रेसिप्रोकल क्या, ये तो रेशनल नंबर है और रेसिप्रोकल क्या है माइनस फाइव है ना। हालांकि ये सब रहते हैं रेशनल नंबर ही, मैं गलत बोल गया, उल्टा बोल गया है ना, इसमें तो रिस्क क्योंकि फाइव का मतलब क्या है, तो इंटीजर भी हो सकता है, ट्रू फॉल्स में आ जाएगा तो कि रेसिप्रोकल ऑफ आ एनी, मतलब reciprocal of any rational number is always a rational number, तो क्या होगा फॉल्स। रेशनल नंबर तो है, ये पूछ ले इंटीजर से पूछ ले, हाँ कि reciprocal of integers is always integers, तो फॉल्स है। इंटीजर्स का रेसिप्रोकल कोई जरूरी नहीं है कि इंटीजर, जैसे माइनस फाइव इंटीजर्स है, इसका रेसिप्रोकल लिखोगे माइनस वन पॉइंट फाइव, तो ये क्या हो गया फ्रैक्शन, इंटीजर्स नहीं है, है ना, तो फॉल्स है। खैर उसे छोड़ो फिलहाल यहाँ। तो पॉजिटिव नंबर का रेसिप्रोकल पॉजिटिव होता है, नेगेटिव नंबर का रेसिप्रोकल नेगेटिव होता है। तो ये आज 1D exercise complete हो गई है और मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में भी आ गई होगी। तो ठीक है, आप लोग निकालिए बुक को और सवाल को लगाना शुरू करिए। बिना देखे क्वेश्चन नंबर 6 से 9 तक एक बार बिना देखे करिए। अगर कोई डाउट होता है तब आप वीडियो दोबारा देख लो, है ना। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a nice day.